सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की। Beautiful bible stories में आप सभी का स्वागत है। प्रियो, आज की वीडियो में हम लोग एक व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री की सच्ची घटना के बारे में देखेंगे कि उस स्त्री की आड़ में लोग यीशु के ऊपर किन दोषों को लगाने आए थे। उस महिला के नाम से वे अपने मकसद को पूरा करने के लिए यीशु के पास आए थे। प्रियो, इस दिलचस्प स्टोरी को हमें ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि उस स्त्री पर दोष लगाने वालों के सामने उन्हीं के अपराध सामने आ खड़े हो गए थे। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि पवित्र शास्त्र में लिखी हुई हर एक बातें हमें कुछ न कुछ समझाती है और हमारे लिए प्रेरणादायक भी है। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। परंतु यीशु जैतून के पहाड़ पर गया। भोर को वह फिर मंदिर में आया। सब लोग उसके पास आए और वह बैठकर उन्हें उपदेश देने लगा। तब शास्त्री और फरीसी एक स्त्री को लाए जो व्यभिचार में पकड़ी गई थी और उसको बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, हे गुरु, यह स्त्री व्यभिचार करते पकड़ी गई है। व्यवस्था में मूसा ने हमें आज्ञा दी है कि ऐसी स्त्रियों पर पथराव करे। अतः तू इस स्त्री के विषय में क्या कहता है? उन्होंने उसको परखने के लिए बात कही ताकि उस पर दोष लगाने के लिए कोई बात पाए। परंतु यीशु झुककर उंगली से भूमि पर लिखने लगा। जब वे उससे पूछते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा, तुम में जो निष्पाप हो वही पहले उसको पत्थर मारे। और फिर झुककर भूमि पर उंगली से लिखने लगा। परंतु वे यह सुनकर बड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए और यीशु अकेला रह गया और स्त्री वहीं बीच में खड़ी रह गई। यीशु ने सीधे होकर उनसे कहा, हे नारी, वे कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर दंड की आज्ञा ना दी? उसने कहा, हे प्रभु, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप ना करना। यो, आइए सबसे पहले यह समझते हैं कि इस तरह के अपराधी की क्या व्यवस्था थी। मूसा के नियम के अनुसार व्यवस्था विवरण 22 के 22 में यदि कोई पुरुष दूसरे पुरुष से ब्याही हुई स्त्री के संग सोता हुआ पकड़ा जाए तो जो पुरुष उस स्त्री के संग सोया वह और वह स्त्री दोनों मार डाले जाए। इस प्रकार तो ऐसी बुराई को इज़राइल में से दूर करना तथा इस व्यवस्था से मिलता हुआ एक और नियम को देखेंगे, लय व्यवस्था 20 के 10 में। फिर यदि कोई पराई स्त्री के साथ व्यभिचार करे तो जिसने किसी दूसरे की स्त्री के साथ व्यभिचार किया हो तो वह व्यभिचारी और व्यभिचारिणी दोनों निश्चय मार डाले जाए।
तो हमने मूसा की व्यवस्था के अनुसार यह देखा कि अपनी पत्नी के अलावा या फिर पत्नी अपने पति के अलावा किसी के साथ भी गलत काम करती हुई पकड़ी गई तो उन्हें व्यवस्था के अनुसार गंभीर दंड दिया जाना निश्चय था। जिस सजा के दौरान इस तरह के अपराधियों को पत्थर से मार मार कर मार डालने का आदेश था। इस व्यवस्था के अनुसार शायद यह डर भी लोगों के अंदर हमेशा रहता होगा जिससे कि वे इस तरह के पाप कभी ना करें। इसलिए शास्त्री और फरीसी जो व्यवस्था के ज्ञानी भी कहे जाते थे, उन्होंने बड़ी ही चतुराई के साथ एक स्त्री को जो व्यभिचार में पकड़ी गई थी, उसे यीशु के पास ले आए थे, क्योंकि उनका असली मकसद तो यीशु के ऊपर दोष लगाना था, क्योंकि वे इस घटना के पहले भी हमें पढ़ने पर पता चलता है कि वे यीशु पर दोष लगाने के षड्यंत्रों में थे। शास्त्री और फरीसी व्यवस्था को स्वयं जानते हुए भी यीशु के सामने मूसा की व्यवस्था को दोहराते हुए बोलते हैं कि मूसा की व्यवस्था में ऐसे अपराधी को पत्थरवाह करने की अनुमति है, परंतु आप क्या कह रहे हैं? वे यीशु को फंसाने के लिए ये बात कह रहे थे। परंतु इस घटना में फरीसी और शास्त्री व्यवस्था को जानते हुए भी व्यवस्था का उल्लंघन कर गए। अर्थात मूसा की व्यवस्था के अनुसार स्त्री और पुरुष दोनों को मार डालने का आदेश था। यदि स्त्री किसी के साथ पकड़ी गई है तो उसके साथ अपराध करने वाला पुरुष कहाँ है? कानून के जानने वाले शास्त्री और फरीसी ने स्त्री के ऊपर तो दोष लगा दिया, परंतु उन्हें यह पता होना चाहिए था कि कानून दोनों अपराधियों के लिए बना था, जिसमें पहली गलती इन धर्म गुरुओं की थी। दूसरी बात, यीशु ने उन्हें व्यवस्था को ना मानने के लिए नहीं कहे, बल्कि उन्होंने ये कहा कि इस स्त्री को पत्थरवाह कर सकते हो, सबसे पहले आगे बढ़कर वही आए जो निष्पाप हो, अर्थात जिसने पाप ना किया हो। शास्त्री और फरीसी समेत और भी लोग जो वहां पर उस स्त्री को पत्थर मारने के लिए खड़े थे, उन सबने पाप किया था और किसी न किसी सजा के हकदार भी होंगे, इसलिए वे सब निरुत्तर होकर वहां से चले गए। परंतु प्रियो, उनके चले जाने के बाद भी यह नियम उस स्त्री पर लागू होता था, क्योंकि सिर्फ यीशु ही वहां पर एक अकेले ऐसे थे जो उस स्त्री को सजा दे सकते थे, क्योंकि उन्होंने कभी पाप नहीं किया था। यीशु ने जब सीधे खड़े होकर उससे कहा, हे नारी, वे कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर दंड की आज्ञा ना दी? स्त्री ने कहा, हे प्रभु, किसी ने नहीं। इस पर यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप ना करना। प्रियो, यीशु ने उस स्त्री के अपराधों को पहले नहीं देखा, बल्कि उन्होंने उन्हीं के द्वारा बताए गए व्यवस्था को देखा और उन्हीं से ही शुरुआत किए कि जो निष्पाप हो वह पहले पत्थर मारे।
यीशु ने मारने के लिए तो जरूर कहा, परंतु पहले वह मारे जिसने पाप न किया हो। तब उनके चले जाने के बाद उस स्त्री की निंदा नहीं किए, बल्कि उसे दोबारा कभी पाप ना करने के लिए आदेश दिए और उसे क्षमा कर दिए। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह दयालु और अनुग्रहकारी परमेश्वर हैं। जिस प्रकार से यीशु ने उस स्त्री को जो व्यभिचार में पकड़ी गई थी, एक पल में उसकी ज़िंदगी को बचाकर उसे नया जीवन दान दे दिए। आज भी यीशु हमें बचाने के लिए तैयार हैं। उन्होंने तो अपने प्राण को देकर हमें पाप से बचा लिया है, परंतु हम तभी बचाए जाएंगे जब हमने अपने किसी भी तरह के गुनाहों की माफ़ी यीशु से मांग लिया हो। तो प्रियो, यदि अभी तक आपने अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगी है तो विश्वास करके यीशु के पास आए और उनसे माफ़ी मांगे, क्योंकि ये यीशु ही हैं जो हमारे सारे गुनाहों से माफ़ी दे सकते हैं। तो प्रियो, इस वीडियो को अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।